आप एक YONO SBI application user हैं तो आप एक यूपीआई एप्लीकेशन से होने वाले सभी काम आप अपने Yono SBI ऐप से कर सकते हैं। जैसे कि किसी के पास में मनी ट्रांसफ़र करना हो, चाहे वो QR code scan करके यूपीआई आईडी के ज़रिए या बैंक अकाउंट में किसी के मनी ट्रांसफ़र करना हो तो यह सब काम आप आसानी से Yono SBI से कर सकते हैं। या फिर आपको किसी से मनी रिसीव करनी हो, चाहे वह कोई सी भी यूपीआई एप्लीकेशन हो तो आप Yono SBI से आसानी से मनी रिसीव भी कर सकते हैं। आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आप QR code scan करके किसी के पास में मनी ट्रांसफ़र किस प्रकार से कर सकते हैं। आप इस एप्लीकेशन की मदद से कोई भी यूपीआई ऐप, चाहे गूगल पे, फ़ोन पे या पेटीएम या फिर अन्य किसी भी यूपीआई ऐप में आसानी से मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आप अपने योनो एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। योनो एप्लीकेशन में यूज़र आईडी और पासवर्ड किस प्रकार से बनाए जाते हैं, इसके लिए हमने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिससे आप उस वीडियो को देखकर जान सकते हैं कि Yono SBI के लिए यूज़र आईडी और पासवर्ड किस प्रकार से क्रिएट किए जाते हैं। यहाँ से आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे और अपना एम पिन एंटर करेंगे। उसके बाद में इस एप्लीकेशन का डैशबोर्ड आपके सामने इस प्रकार से आ जाएगा। आपको यहाँ पर कई सारे फीचर्स मिलेंगे, लेकिन आपको सिंपली योनो पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर भी आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि अगर आपको किसी के बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करना हो तो आप डायरेक्टली इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। लेकिन अगर आपको किसी को QR code scan करके या किसी के फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम में पैसे ट्रांसफ़र करने हो तो आप भीम यूपीआई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों भीम यूपीआई से पेमेंट करने के लिए आपको यहाँ पर एक यूपीआई आईडी क्रिएट करनी होगी। यूपीआई आईडी किस प्रकार से क्रिएट करते हैं इसका भी हमने एक वीडियो बना दिया है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि आपको यूपीआई आईडी के ज़रिए पेमेंट करना हो तो आप इससे करेंगे। कॉन्टैक्ट से, जैसे कि कोई योनो एप्लीकेशन यूज़र है और उसने Yono SBI application में यूपीआई आईडी क्रिएट कर रखी है तो आप कॉन्टैक्ट के ज़रिए भी पेमेंट कर सकते हैं। साथ ही आपको किसी के बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करना हो तो आप बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। और अगर आपको किसी के QR code को स्कैन करके पेमेंट करना हो तो आप इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। वहीं आपको मनी रिसीव करना हो तो आप इसको सिलेक्ट करेंगे और अपना QR code किसी के पास में भेज के या अपना QR code generate करना हो तो आप इसके ज़रिए जनरेट करके आप आसानी से अपना मनी रिसीव कर सकते हैं।
दोस्तों, अगर आपने पहली बार अपनी यूपीआई आईडी क्रिएट की है तो उसके लिए आपको एक यूपीआई पिन सेट करना होगा। यूपीआई पिन किस प्रकार से सेट करते हैं, इसके लिए आप नीचे मैनेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपका अकाउंट यहाँ पर शो होगा तो आपको अकाउंट वाले ऑप्शन पर ही क्लिक करना है। यहाँ पर आपको यूपीआई सेट का ऑप्शन मिल जाएगा। हमने पहले से ही यूपीआई पिन क्रिएट कर रखे हैं तो यहाँ पर रिसीट पेन का ऑप्शन आ रहा है। अगर हमने यूपीआई पिन क्रिएट नहीं किए होते तो यहाँ पर सेट पिन का ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर अपने एटीएम कार्ड के लास्ट सिक्स डिजिट यहाँ पर फिल करने हैं, उसकी एक्सपायरी फिल करनी है, नेक्स्ट पर क्लिक करना है, ओटीपी फिल करना है और आपको अपना यूपीआई पिन क्रिएट करना है। यूपीआई पिन क्रिएट करने के बाद में आपको स्कैन क्यूआर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपके सामने इस प्रकार का आएगा, आपका कैमरा है वो ओपन हो जाएगा। अगर आपके पास में लाइव QR code scanner है तो उसको स्कैन कर लीजिए, या आपने क्यूआर कोड किसी व्हाट्सएप के ज़रिए किसी दूसरे से मंगाया है, या फिर कोई क्यूआर कोड आपके गैलरी में पहले से ही सेव है तो आप सेलेक्ट फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आप अपने क्यूआर कोड स्कैनर को सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद में आपके क्यूआर कोड को यहाँ पर फैच किया जाएगा। जैसे उसकी डिटेल फैच होती है, आप यहाँ पर देखेंगे कि जिस नाम से क्यूआर कोड बना होगा उसका नाम यहाँ पर शो होगा, साथ ही उसकी यूपीआई आईडी यहाँ पर शो होगी। यहाँ पर आपको अमाउंट का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आप क्लिक कर दीजिए और आप जितना अमाउंट उसके पास में सेंड करना चाहते हैं उतना फिल कर लीजिए। सेलेक्ट ए पर्पोज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन आपको ट्रांसफ़र टू फैमिली या फ्रेंड्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपकी यहाँ पर यूपीआई आईडी आ जाएगी। तो अगर आपने एक से अधिक यूपीआई आईडी क्रिएट करनी है और आप जिस यूपीआई आईडी से पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट कर लीजिए। इतना करने के बाद में आपको यहाँ पर अपने अकाउंट की डिटेल देखेंगे। साथ ही अगर आपका अकाउंट का बैलेंस चेक करना हो तो व्यू बैलेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपके अकाउंट में जितना बैलेंस होगा वो यहाँ पर शो होगा। इसके बाद में आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। आप यहाँ पर अपना रिव्यू देख सकते हैं कि आप जिसको भी मनी ट्रांसफ़र कर रहे हैं उसकी डिटेल सही है या नहीं। उसके बाद में आपको पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इतना करते ही आपको यहाँ पर अपने यूपीआई पिन है वो फिल करने हैं। यूपीआई पिन फिल करने के बाद में आपको डन पर क्लिक करना है। अब आपके पेमेंट की प्रोसेस है वो शुरू हो चुकी है। जैसे पेमेंट की प्रोसेस कंप्लीट होती है, आप यहाँ पर आसानी से देख सकते हैं कि आपका जो पेमेंट है वो कंप्लीट हुआ है या नहीं। यहाँ पर हमारा पेमेंट है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। सो इस प्रकार आप आसानी से किसी को भी क्यूआर कोड स्कैन करके अपने योनो एप्लीकेशन के ज़रिए पेमेंट कर सकते हैं।